विवाद की शुरुवात इस आरोप से हुई कि त्रिंग्मूल कॉंग्रेस की सांसद महुआ मोहित्रा शफॉरक्वेरी योजना में शामिल थी, जहां उन्होंने कथित तौर पर संसद में सवाल पूछने के बदले रिश्वत ली थी. बीजेपी सांसद निशिकांट दुबे ने इस मुद्दे को संबोधित करते हुए दो पत्र लिखे हैं. पहले पत्र में वह लोगसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला को लिखते हैं, यह दावा करते हुए कि मोहित्रा पर हिरानन्दानी समुह के हितों की रक्षा के लिए रिश्वत लेने के आरोप हैं. दूसरे पत्र में दुबे आईटी मंत्री अश्विनी वैश्णव को मोहित्रा के लोगसभा लॉगिन क्रिडेंशिल्स से जुड़े आईपी पते की जाच करने का आगरह करते हैं. स्थिती तब और बढ़ जाती है जब हिरानन्दानी समुह के CEO दर्शन हिरानन्दानी लोगसभा की नैतिक्ता समिती को तीन पन्मों का हलफ नामा सौंपते हैं. इस हलफ नामे में वह आरोप लगाते हैं कि मोहित्रा ने उन्हें अपना संसद लॉगिन और पासवर्ड प्रदान किया, जिससे वह आवश्चक्ता होने पर सीधे उनकी ओर से प्रशन पोस्ट कर सकें. दुबई में रहने वाले हीरा नंदानी का कहना है कि मोहित्रा का लक्षि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को बौतम अडानी और उनके समुह पर हमला करके निशाना बनाना था, क्योंकि अडानी और मोदी दोनों समकालीन हैं और गुजरात के एक ही राज्य से हैं. हलफनामे के जवाब में मोहित्रा इसे मजाक बताते हुए खारिस कर दिती हैं. हलफनामे की प्रक्रिया और नैतिक्ता समिती की भूमिकाओं को समझेंगे. संसद में प्रशन उठाने की प्रक्रिया क्या है? एक नोटिस देना होगा, जिसमें उनके प्रशन पूछने के इरादे की सूचना होगी. नोटिस में आमतौर पर प्रशन का पाथ, उस मंतरी का आधिकारिक पदनाम जिसके लिए प्रशन है, जिस तारीख को उत्तर वांशित है और प्राथनिक्ता का क्रम शामिल होता है यदि सांसद एक ही दिन के लिए प्रशनों के नोटिस से अधिक देता है सांसद एक दिन के लिए अधिक्तम पांच प्रशन नोटिस मौखिक और लिखित दोनों दे सकते हैं इस सीमा से अधिक के नोटिसों पर उसी सत्र के भीतर बाद के दिनों के लिए विचार किया जाता है। आमतोर पर किसी प्रशन की नोटिस अभधी 15 दिन से कम नहीं होती है। सांसद अपने नोटिस या तो ऑनलाइन सदस्य पोर्टल के माध्यम से या संसधिय नोटिस कार्यालय से मुदृत प्रपत्रों का उप्योग करके जमा कर सकते हैं। लोग सभा अध्यक्ष नोटिसों की समीक्षा करते हैं और स्थापित नियमों के आधार पर उनकी स्विकार्यता निर्धारित करते हैं। उन्हें ऐसी जानकारी मांगने से भी बचना चाहिए जो राश्ट्रिय एक्ता और अखंडता को कमजोर कर सकती है। पर रखा गया समझा जाता है और पूरक प्रशन नहीं पूछे जा सकते। अल्प सूचना प्रशन ये सार्वजनिक महत्व के किसी अत्यावश्यक मामले पर होते हैं और मौखिक उत्तर मांगा जाता है। ऐसा प्रशन पूछने के लिए नियून्तम दस दिनों से कम का नोटिस निर्धारित किया गया है। निजी सदस्य से प्रशन लोग सभा की प्रक्रिया और कार्य संचालन के नियम 40 या राज्य सभा के नियम 48 के तहट किसी निजी सदस्य को प्रशन संबोधित किया जा सकता है। बशर्ते की प्रशन किसी विधेयक, संकल्प या अन्यमामले से संबंधित हो जिसके लिए बह सदस्य है। संसद में प्रशन उठाना क्यों महत्वपूर्ण है? संसदिय अधिकार प्रशन पूछना संसदों का एक अंतरनिहित और अपरतिबंधित संसदिय अधिकार है, जो कार्यकारी कारियों पर विधाई नियंत्रन के लिए एक उपकरण के रूप में कार्य करता है। प्रशन पूछने के कार्यक यह अभ्यास संसदों को सरकारी गतिविधियों पर जानकारी प्राप्त करने, नीतियों की आलोचना करने, सरकारी कमियों को उजागर करने और मंत्रियों को आम भलाई के लिए कदम उठाने के लिए प्रेरित करने की अनुमती देता है। सरकार का द्रिश्टि कोन? सरकार के लिए प्रश्ण नीतियों और प्रशासन के संबंध में जनता की भावना के बारे में अंतरद्रिश्टि प्रदान करते हैं. वे संसदिय आयोगों, जाच या कानून के अधिनियमन का गठन कर सकते हैं. आगे की राह संबिधान के अनुच्छेद 75 के तहट, संसद में प्रशन पूछना सदन के सदस्य का एक संबैधानिक अधिकार है. इस द्रिश्टी से देखा जाएं, तो संसद में प्रशनकाल एक अलग स्कर पर खड़ा है. एक तरह से, हर प्रशनकाल प्रत्यक्ष लोगतंत्र के संचालन का प्रक्तिकरण है, इस अर्थ में की जनता का प्रतिनिधित्व सीधे सरकार से शासन के मामलों पर सवाल करता है, और सरकार सदन में प्रशनों का उत्तर देने के लिए कर्तव्यबद्ध है. संबंधित अधिकारियों को भी इस बात का अच्छा कारण बताना चाहिए कि किसी प्रशन को अस्विकार क्यों किया जाना चाहिए. सदन के विश्यशाधिकार के कारण इसका कारण भी RTI, सुचना का अधिकार के माध्यम से नहीं पहुंचा जा सकता है इसे अदालत में ले जाना भी मुश्किल है आचार समिती लोगसभा की आचार समिती ने सांसत को नकत प्रश्न घोटाले के संबंद में उपस्थित होने के लिए कहा है लोगसभा आचार समिती 2015 में सांसदों के नैतिक और आचार आचन की निगरानी के लिए जनादेश के साथ अस्तित्व में आई कार्यत सांसत के अनैतिक आचन से संबंधित शिकायतों की जाच करें और जैसी वर उचित समझे सिफारिशे करें सदस्यों के लिए आचार संहिता तयार करना और संशोधन या परिवर्धन सुझाना संद्रचना लोग सभा आचार समिती अध्यक्ष द्वारा नियुक्त 15 सदस्य राज्य सभा आचार समिती क्रमशय सभापती द्वारा नियुक्त 9 सदस्य कार्यकाल एक वर्ष शिकायतों की प्रक्रिया कोई भी व्यक्ति किसी अन्य लोक सभा सांसद के माध्यम से किसी सदस्य के खिलाफ शिकायत कर सकता है निशकर्ष आच्सित कर सकता है अज़्ब एू मनिस्टर्व शिका मैं ब्यूष इंड अज़्ब बार्ष एप कर सकता है अज़्ब एप रोर्द टेप्युन शूब्टन शूड ओ शूफर शूण इंड पिल्वन लो करेंशर शूप्शन ओ 한번 시 अंचर्मार मोुछी औरॉबंज मुछी रसेर सहरे कि अचर्मार अप्राइ़ can तैर सेतों गर्लार मुछीक टेवसार के क्षण ताको illar फस्तर मेना टेजिसल के आी Music бесп丁न हम्सेद करें सेत्र बालुणून थैजिसल के लियनुन थाफज़ करने कर्या का एंकिन्यूं शजयु कर्या हूंु तछ न या दिभर यंज कर्ड कर्या हूंु ठाइच किस था्वकSho